हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप लोग? होप आप सब बढ़िया होंगे बच्चों, मैं भी एकदम बढ़िया हूं। आज बच्चों जो भी बच्चा न्यू स्कीम में रजिस्टर हुआ है, चाहे उसका जून 2024 का एग्जाम हो, चाहे उसके बाद का एग्जाम हो, बिजनेस लॉस का जो पेपर पैटर्न है मैं वो डिस्कस करने आया। ये पेपर पैटर्न हमें आईसीएआई के ऑफिशियल वेबसाइट पे तो नहीं मिला है, बट यस आईसीएआई के ही सोर्स से ये पेपर पैटर्न लिया गया है। डिटेल में आज हम लोग चर्चा करेंगे कि सबसे पहला क्वेश्चन जो आपका था कि सर एग्जाम में टोटल सवाल कितने होंगे, तो बेटा एग्जाम में बिजनेस लॉस के आपको छह सवाल दिखेंगे। छह सवाल, question one, question two, question three, question four, question five, question six. हर सवाल का जो टोटल वेटेज होगा वो ट्वेंटी मार्क्स का होगा। कितने मार्क्स का होगा भैया? Twenty marks, twenty marks, twenty marks, twenty marks, twenty marks. अगर मैं छह क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स के हैं तो टोटल कितना आ जाएगा भैया? टोटल आ जाएगा twenty into six, one hundred twenty marks. अरे सर लेकिन बिजनेस लॉस तो हंड्रेड मार्क्स का है और आपने यहां पर वन हंड्रेड ट्वेंटी लिख दिया, सही भी है या नहीं? तो बेटा ध्यान दो, क्वेश्चन नंबर टू से लेकर क्वेश्चन नंबर सिक्स, जी हां, क्वेश्चन नंबर टू से लेकर क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको एनी एनी फोर क्वेश्चन करने हैं, एनी फोर, यानी यहां पर आपको चॉइस दे दी कि भाई इनमें से आप एक क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं भी करेंगे तो चलेगा। मतलब आपका पेपर 120 मार्क्स का होगा। क्वेश्चन वन में कोई चॉइस नहीं है, ये तो आपको अटेम्प्ट करना ही है। तो 20 प्लस 80 आपको कितने मार्क्स का अटेम्प्ट करना होगा? 100 मार्क्स का अटेम्प्ट करना होगा। तो एक खुशखबरी मिल गई भैया कि चलो इनमें से कोई एक सवाल तो मैं छोड़ सकता हूं, है ना, और छोड़ सकता नहीं हूं, छोड़ना है, है ना। आपको सिर्फ 100 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट करना है, ठीक है, ओके सर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि सर इस 120 मार्क्स में से कितने मार्क्स का बिजनेस लॉज में केस स्टडी क्वेश्चन आएगा और कितना थ्योरी क्वेश्चन आएगा? तो बेटा केस स्टडी क्वेश्चन आएंगे 56 मार्क्स के और थ्योरी क्वेश्चन आएंगे 64 मार्क्स के। 56, 64 ये रेशियो आपका रहने वाला है केस स्टडी और थ्योरी क्वेश्चन।
आगे चलते हैं सर, हर चैप्टर में से कितने मार्क्स का आएगा? तो बेटा हर चैप्टर का वेटेज अगर आप देखेंगे, आपका सबसे पहला चैप्टर इंडियन रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, ये एग्जाम में 6 मार्क्स के लिए आएगा। आपका दूसरा चैप्टर जो कि सबसे बड़ा चैप्टर है आपके सिलेबस का और सबसे ज्यादा मार्क्स के लिए आने वाला है, the Indian contract act 1872, 32 marks का आएगा। उसके बाद sale of goods act 21 marks का आएगा। इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 20 मार्क्स का आएगा। ये छोटकू सा चैप्टर है लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप, इसमें से भी 6 मार्क का आएगा आपको। Then companies act में 21 मार्क का आएगा, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में 14 मार्क्स का आएगा और टोटल 120 हो जाएगा। एक बार टैली कर लें। हाँ सर टैली कर लीजिए, मुझे विश्वास नहीं हो रहा है। तो 6 plus 3 2 plus 21 plus 20 plus 6 plus 21 plus 14, 120 आ रहा है भाई। 120 मार्क का आपका ये पेपर होने वाला है। अब सर कौन से क्वेश्चन नंबर पे कौन से चैप्टर का क्वेश्चन होगा और कौन से टाइप का होगा वो भी डिस्कस करेंगे। आ जाइए, सबसे पहले बात करते हैं question number 1। Question number 1 में बेटा आपके 3 पार्ट्स होंगे, 1A, 1B, 1C। Total question number 1 कितने मार्क्स का है? 20 मार्क्स का है। यस सर। 1A आपका इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का क्वेश्चन आएगा, 7 मार्क का केस स्टडी। तो 7 मार्क का केस स्टडी आएगा। अरे बेटा जरूरी नहीं है कि 7 मार्क का एक ही हो, हो सकता है 1A के अंदर छोटे छोटे 2 केस स्टडी दे दे, एक 4 मार्क का एक 3 मार्क का, ओवरऑल 7 मार्क का। हो सकता है 7 मार्क का एक क्वेश्चन आए, हो सकता है एक 4 मार्क का और एक 3 मार्क का, अंदर बाइफोर्केशन और हो सकता है, वो आपको तब पता चलेगा जब आईसीएआई अपना पहला मॉक टेस्ट पेपर निकालेगा। ठीक है, तो यहां पर बस आपको इतना याद रखना है कि इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का पहला क्वेश्चन 7 मार्क का केस स्टडी आएगा। उसके बाद 1B companies act का क्वेश्चन होगा, 7 मार्क्स का केस स्टडी। उसके बाद इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 6 मार्क्स का केस स्टडी नहीं, थ्योरी क्वेश्चन आएगा, थ्योरी क्वेश्चन आएगा। Then आपका question number 2 again 20 marks का होगा, जिसमें 3 पार्ट्स होंगे, 2A, 2B, 2C। 2A sale of goods act 7 marks case study, companies act 7 marks theory, limited liability partnership act 6 marks theory. Then question number 3 again ये 20 मार्क्स का होगा, 3A Indian partnership act 7 marks case study, companies act 7 marks case study, Indian contract act 1872 6 marks.
थ्योरी। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ 20 मार्क का होगा, इसके भी तीन तीन पार्ट होंगे, four A, four B, four C. Four A में इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का केस स्टडी आएगा 7 मार्क का, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट थ्योरी आएगा 7 मार्क का, इंडियन रेगुलेटरी फ्रेमवर्क का पूरे पूरे के पूरे पेपर में सिर्फ एक सवाल आएगा, वो भी क्वेश्चन नंबर फोर सी में 6 मार्क्स का थ्योरी क्वेश्चन होगा। इस पे कोई प्रैक्टिकल केस स्टडी नहीं बनेगा, आपको थ्योरी क्वेश्चन पूछा जाएगा, थ्योरी टाइप का ही चैप्टर है वो होगा, ठीक है। उसके बाद question number five again twenty marks का होगा बेटा, जिसमें तीन पार्ट होंगे, five A, five B, five C. Sale of goods act 7 marks case study, Indian partnership act 7 marks theory question, Indian contract act 6 marks theory question. उसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन होगा बेटा ये पेपर का, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट 7 मार्क्स के study, Indian contract act 6 marks theory और sale of goods act 7 marks theory. This is going to be your pattern. अगर मैं बात करता हूं, इसी को ही मैंने चैप्टर वाइज एनालाइज कर दिया कि अगर मैं सबसे पहले चैप्टर की बात करता हूं तो Indian regulatory firm framework question number fourth का सी पार्ट होगा, 6 मार्क्स का थ्योरी क्वेश्चन आएगा। इसके अंदर इंटरनल कोई पार्ट्स होंगे क्या वो नहीं पता है, हो सकता है पूरा एक ही क्वेश्चन आए 6 मार्क का, हो सकता है 6 मार्क्स के अंदर दो दो मार्क्स के 3 पूछ ले, that we currently don't know, वो जब मॉक टेस्ट पेपर आएगा तब पता चलेगा, बट ये बात हमें कंफर्म है। दूसरा, द इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के आपको एग्जाम में टोटल 1 2 3 4 5 क्वेश्चन दिखेंगे, वन ए थ्री यानी सेकंड क्वेश्चन को छोड़कर बाकी सारे क्वेश्चन में इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का क्वेश्चन दिखने वाला है। ये ऑप्शन में नहीं छोड़ सकते, ए सर मैं इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट ऑप्शन में छोड़ दूं क्या? नहीं बेटा, ये आपको दिखेंगे जिसमें देखो 2 क्वेश्चन केस स्टडी के आएंगे और 3 थ्योरी के आएंगे, बट इंस्टीट्यूट बड़ा तेज है, कई बार रिवर्स भी कर देता है, है ना। तो यहां पर आपका 32 मार्क हो गया। उसके बाद सेल ऑफ गुड्स एक्ट के 3 क्वेश्चन आएंगे 7 7 7 मार्क्स के, पार्टनरशिप के 2 क्वेश्चन 7 मार्क के, एक 6 मार्क का आएगा, लिमिटेड लायबिलिटी का एक ही क्वेश्चन आएगा 6 मार्क का, वो भी थ्योरी क्वेश्चन आएगा। क्यों? क्योंकि प्रैक्टिकल क्वेश्चन नॉर्मली आपके पूछे जाएंगे सीए इंटरमीडिएट पे, क्योंकि आपको दोबारा जाकर वहां पर पढ़ना पड़ता है डिटेल में। ओके सर, उसके बाद कंपनीज एक्ट चैप्टर के आपको 3 क्वेश्चन दिखेंगे, है ना, इसके इंटरनल पार्ट नहीं पता, बट मेन आपको 3 मुद्दे पे दिखेंगे, one B, two B, three B, one B, two B, three B. देखो बी पार्ट में ही आएगा कंपनीज एक्ट का क्वेश्चन, केस स्टडी 2 केस स्टडी और उसमें एक थ्योरी पूछा जाएगा। और लास्ट चैप्टर बेटा नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के आपको 2 क्वेश्चन, कितने क्वेश्चन? 2 क्वेश्चन आएंगे 7-7 मार्क के, जिसमें एक थ्योरी क्वेश्चन होगा और एक case based study, case study question पूछा जाएगा। तो ये आपकी बेटा पूरी वीडियो है।
आपको I hope ये सारी चीजें अगर आप चाहो तो नोट डाउन कर सकते हो कि एग्जैक्टली पेपर का पैटर्न क्या रहने वाला है, लेकिन अंदर का ब्रेकडाउन जो है डिटेल्ड वो कब पता चलेगा, जब इंस्टीट्यूट की तरफ से मॉक टेस्ट पेपर रिलीज होगा। जब भी इंस्टीट्यूट का मॉक टेस्ट आएगा तो हम इसकी एक रिवाइज्ड वीडियो दोबारा बना देंगे जिसमें और डिटेल में आपको हर चीज पता चल जाएगी। बट जितनी चीज अभी मुझे पता चली, मुझे लगा कि मुझे आपको बता देनी चाहिए ताकि आप अकॉर्डिंगली अपनी प्रिपरेशन कर सके। तो thank you, tata, bye bye.